आप दुकान से कोई सामान लेते हैं, आप ऑनलाइन कोई सामान लेते हैं और तकलीफ आ जाती है, मतलब आपको जिस बात के लिए गए पैसे, लेकिन आपको वो सर्विसेज नहीं मिली, आपको वो सामान नहीं मिला, वो प्रोडक्ट नहीं मिला, अब आप क्या करेंगे? या सामान तो मिला लेकिन वो डिफ़ॉल्टेड है, वो ख़राब है, पैसे तो आपने पूरे दिए, अब आप क्या करेंगे? तो इसी वजह से कानून बनाया गया जिसे हम कहते हैं कंज्यूमर लॉ, यानी जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, हम उसकी बात कर रहे हैं कि अगर आपको अगर कोई खोटा सिक्का मिल जाए, चाहे वो आपका सामान हो या आपकी कोई सर्विसेज हो, तो उसकी फिर आप शिकायत कहाँ पर करेंगे, क्या है तरीका जो आपका कर सकेगा समाधान। नमस्कार, आपने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ Legal Advice में, जहां पर आज हमने टॉपिक लिया है कंज्यूमर कोर्ट्स के बारे में, जहां पर आप अपनी शिकायत कर सकें। उपभोक्ता, इसका क्या मतलब है? मान लीजिए मैंने एक दुकान खोल करके रखी है और वहां पर मैं टीवी बेचता हूं या फ्रिज बेचता हूं। अब आप मेरी दुकान में आए, मैंने आपको किसी कंपनी का, किसी ब्रांड का आपको टीवी सेल किया और उसके एवज में मैंने आपसे पैसे ले लिए। आप घर जाते हैं, घर जाने के बाद आपको ये पता चलता है या कुछ एक समय आपको उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के बाद आपको ये समझ में आता है कि वो जो प्रोडक्ट है वो ख़राब आपको दे दिया गया। अब आप क्या करेंगे? या कि आप कोर्ट जाएं, कोर्ट में जाने के बाद भारी भरकम, एक तो उसकी कीमत थी बीस हज़ार रुपये, अब आप वकील की फीस ही दस बीस हज़ार रुपये पे करो और फिर अपने हक की लड़ाई लड़ो, तो आपके साथ तो अन्याय हो गया। इस वजह से कंज्यूमर कोर्ट्स का प्रावधान किया गया है। तीन स्टेप्स में होता है ये, जिला स्तर पर, उसके बाद में आपका राज्य स्तर पर और फिर राष्ट्रीय स्तर पर। तो ऐसे तीन स्टेजेस होते हैं, यानी डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट, उसके बाद में स्टेट कंज्यूमर कोर्ट और तीसरा आपका होता है नेशनल कंज्यूमर फोरम या कंज्यूमर कोर्ट। अब यहां पर क्या है, आपको कहीं और नहीं जाना पड़े। जैसे मान लीजिए आपका एक्स वाई जेड कोई भी जिला है, आप अपने जिले में ही कंज्यूमर कोर्ट में ही शिकायत दर्ज करा सकेंगे उस कंपनी की, उस सर्विस देने वाले प्रोवाइडर की। अगर आप उपभोक्ता हैं तो आप उपभोक्ता फोरम में जा सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी भी आप लेते हैं तो आप उपभोक्ता होते हैं। आप इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी, आप जो टेलीफोन कनेक्शंस आपके हैं या आपने किसी सर्विस नेटवर्क को यूज़ किया, चाहे वो जियो का है या एयरटेल का है या आइडिया का, वोडाफोन का है, आप उनके खिलाफ में भी शिकायत कर सकते हैं अगर वो सर्विसेज आपको प्रॉपरली नहीं डिलीवर कर रहे हैं और आपसे उसके एवज में चार्ज कर रहे हैं। आपने इंटरनेट कनेक्शन लिया, आपने गैस कनेक्शन लिया, आप उपभोक्ता हैं और जहां पर भी आप उपभोक्ता हैं आप उपभोक्ता फोरम यानी कंज्यूमर कोर्ट्स को अप्रोच कर सकते हैं। ज़्यादा फीस नहीं लगती। अगर आप जिला कोर्ट में जाएंगे आप खुद से ही अपनी शिकायत कर सकते हैं। अगर मामला बड़ा है, अगर आप वकील करना चाहें तो आप वकील भी कर लें। ज़्यादा समय नहीं लगता। सबसे बड़ी बात, आपके ज़्यादा पैसे खर्च नहीं होते, ज़्यादा समय खर्च नहीं होता और आपको जो रिलीफ है वो जल्दी मिल जाती है। इस कंडीशन में आपको ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अगर आपके साथ में न्याय नहीं होता है, अन्याय होता है, आप पहले उस कंपनी को अप्रोच करें, आप उस दुकानदार को आप अप्रोच करें। फिर भी अगर आपको जस्टिफिएबल आंसर या रिप्लाई या उसकी अल्टरनेटिव व्यवस्था नहीं की जाती है तो आप उपभोक्ता फोरम ज़रूर जाएं, जो आपका जिला न्यायालय हो सकता है, जिला कंज्यूमर कोर्ट हो सकता है।
वहाँ पर आप उनकी शिकायत दर्ज कर सकते हैं और शिकायत देने के बाद निश्चित तौर पर जो कंज्यूमर कोर्ट्स हैं, उपभोक्ता फोरम्स होते हैं, वो ज़्यादातर उपभोक्ताओं के हक पे ही फैसला करते हैं। ज़्यादातर, अगर आप गलत नहीं हैं तो। अगर आपको प्रॉपरली वो सर्विसेज के एवज़ में पैसे लिए गए, डिलीवरी नहीं करी गई सर्विस की या प्रोडक्ट की, तो कोर्ट आपको अप्रिशिएट करती है और आपको बेशक हक मिलता है। तो ये रही बात कंज्यूमर कोर्ट्स की। जानकारी आपको अगर पसंद आई हो, किस संदर्भ में आप अपनी शिकायत करेंगे, कैसे करेंगे, वो भी मैं आपको बताने का करूंगा प्रयास। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है मेरी, जहां पर डायरेक्टली आप अपॉइंटमेंट बुक करके कर सकेंगे मुझे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।